Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं अल्बर्ट बाणडुरा का सामाजिक अधिगम सिद्धांत, जिसे हम कहते हैं प्रेक्षणात्मक अधिगम या निरीक्षणात्मक अधिगम भी कहा जाता है, यानी ऑब्जर्वेशन लर्निंग थ्योरी। इसे अप्रत्यक्ष अधिगम भी कहा जाता है और इसका अन्य नाम है सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत। तो देखिए, अल्बर्ट बाणडुरा की जो थ्योरी है उसके भी अन्य नाम है। जिस तरीके से हमने थॉर्नडाइक, स्किनर, पैवलोव इनकी थ्योरी देखी तो इनके अन्य नाम से भी हम परिचित हुए। इससे पहले यदि आपने वीडियोस नहीं देखे हैं जो भी लर्निंग की थ्योरीज करवाई गई हैं, क्योंकि वहां से क्वेश्चन आपके हमेशा ही पूछे जाते हैं, तो बाणडुरा की जो थ्योरी है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी ट्रिक है कि हम जो बाणडुरा की जो थ्योरी है उसको याद कैसे करेंगे। देखिए, बांद्रा समाज से ही सीखता है। बांद्रा यानी कि जो बंदर होता है वो वैसा ही एक्टिविटी करता है जैसा कि इंसान करते हैं लगभग। तो इसे याद करने की ट्रिक है केवल कि बांद्रा समाज से ही सीखता है। तो झट से हमें याद आ जाएगा एग्जाम में कि बांद्रा ने, बांडुरा ने कौन सी थ्योरी दी है, सामाजिक अधिगम सिद्धांत दिया है। बांडुरा कनाडा के थे। वे कहते थे कि बच्चों के सीखने के लिए प्रतिरूप एक अच्छा तरीका है। तो इनकी थ्योरी में सबसे ज्यादा अहम रोल निभाता है मॉडल यानी प्रतिरूप। यदि बच्चे किसी मॉडल को देखकर कुछ भी सीखते हैं, ठीक है, तो उसे ही सामाजिक अधिगम का नाम दिया है। किसने? बांडुरा ने। अगर बच्चों के सामने कोई मॉडल प्रस्तुत किया जाता है तो उसी को देखकर, उसी का निरीक्षण करके, अवलोकन करके वो बहुत सारी चीजों को सीखते हैं। बांडुरा कहते हैं कि बच्चा समाज में जो देखता है वही करने की सोचता है, वह कोशिश करता है, जैसा कि हम अपने आसपास भी देखते हैं। तो बांडुरा ने क्या किया अपनी थ्योरी में, उन्होंने पांच मिनट का वीडियो के माध्यम से सामाजिक व्यवहार को दिखाया। उन्होंने एक पांच मिनट का वीडियो जो है वो दिखाया, उसमें जो भी सामाजिक व्यवहार हो रहे थे उनको बच्चों को दिखाया गया और कुछ समय बाद उन्होंने ऑब्जर्व किया, अवलोकन किया कि बच्चे कैसी एक्टिविटी करते हैं। जैसा वीडियो देखा वैसा ही व्यवहार किया गया, अर्थात जैसा देखते हैं वैसा ही अनुकरण करते हैं। चलिए इनका जो प्रयोग है उसको देख लेते हैं। बांडुरा ने जो प्रयोग किया वो एक डॉल पर किया, डॉल जिसका नाम था बोबो डॉल। कई बार एग्जाम में पूछा गया है, जैसे कि गेस्टाल्ट थ्योरी जिसमें कोहलर ने प्रयोग किया था सुल्तान नामक चिंपैंजी पर, उसी तरीके से बांडुरा जो हैं उन्होंने सामाजिक अधिगम सिद्धांत में जिस डॉल का यूज किया तो वो डॉल जो थी उसका नाम था बोबो डॉल। ठीक है, इस पर प्रयोग किया उन्होंने, किस पर किया? बोबो डॉल पर। तो देखिए उन्होंने एक तीन वीडियो दिखाए, जो बच्चे थे, कुछ बच्चे थे उनको कुछ वीडियो दिखाए पाँच मिनट के, और वो वीडियो कैसे थे, जिसमें एक व्यक्ति, एक वीडियो के अंदर एक व्यक्ति जो है एक डॉल को क्या कर रहा था, मार रहा था और बच्चे जो हैं वो उसको देख रहे थे। दूसरा जो वीडियो दिखाया उसमें जो व्यक्ति था वह डॉल को फ्लावर दे रहा है, जैसा कि हम देख रहे हैं, यानी कि वो बहुत उससे प्यार से उससे हैंडल कर रहा है। उसके बाद तीसरा जो वीडियो था उसके अंदर कोई भी एक्टिविटी नहीं कर रहा है, बिल्कुल डॉल जो है वो एकदम वहाँ पर रखी हुई थी और व्यक्ति द्वारा कोई भी प्रतिक्रिया नहीं की गई। तो इन तीनों वीडियो को दिखाने के बाद बच्चों को एक रूम में रखा गया, फिर उनकी एक्टिविटी जो है वो देखी गई। तो उनमें कुछ बच्चे जो, जो थे उनके अंदर आक्रामक व्यवहार होते देखा गया और कुछ बच्चों के अंदर जो था वो प्रेम देखा गया, वो एक दूसरे से अच्छे से प्यार से व्यवहार कर रहे थे और कुछ बच्चे जो थे वो कोई भी प्रतिक्रिया नहीं कर रहे थे। तो बांडुरा कहते हैं कि बच्चों को जिस तरीके से हम दिखाते हैं समाज में, वो जो चीज़ देखते हैं वैसा ही व्यवहार करते हैं। जिन बच्चों ने व्यक्ति को डॉल को मारते हुए देखा तो उन व्यक-, उन बच्चों के अंदर कैसा व्यवहार आया, आक्रामक व्यवहार आया और वो बच्चे एक दूसरे को मारना सीख गए। नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो बच्चों को दिखाया गया कि वो डॉल के साथ बहुत प्रेम से रह रहा था, तो बच्चों ने गुड़िया को खिलाते हुए देखा, तो वैसा ही व्यवहार उन्होंने भी किया। नेक्स्ट जो थर्ड क्लिप थी, थर्ड वीडियो जो था, उसमें जो कोई भी प्रतिक्रिया नहीं हो रही थी, तो कुछ बच्चे ऐसे भी थे जो एक दूसरे से कुछ भी प्रतिक्रिया नहीं कर रहे थे, तो बच्चों ने भी कोई प्रतिक्रिया नहीं सीखी। ठीक है, तो बाणडुरा ने यहाँ पर जो तीन वीडियो थी इनको दिखाने का एक ही उद्देश्य बताया कि जैसा बच्चे देखते हैं वैसा ही व्यवहार करते हैं, जैसा उनके सामने प्रतिरूप या मॉडल प्रस्तुत किया जाता है वैसी ही वो क्रिया करते हैं। बहुत ही सिंपल थ्योरी है, बस आपको नाम जो है वो इनके याद रखने हैं। सामाजिक अधिगम के और भी कई उदाहरण हो सकते हैं, जैसे बच्चे अधिकांशतः सामाजिक व्यवहार, प्रौढ़ों का प्रेक्षण तथा उनकी नकल करके सीखते हैं। हम अपने घरों में, परिवार में, समाज में ये चीज़ हम देखते भी आ रहे हैं कि बच्चे अधिकांश सामाजिक व्यवहार, प्रौढ़ों यानी हमारे जो बड़े होते हैं उनका अवलोकन करके, उन्हें देखकर, उनकी जो नकल करके और बहुत सारी चीज़ों को सीखते हैं। नेक्स्ट है कि कपड़े पहनना, बालों को संवारने की शैली और समाज में कैसे रहा जाए, वह सब दूसरों को देखकर ही सीखा जाता है। हमारे जो बड़े कुछ कर रहे होते हैं तो उनको ऑब्जर्व करते हैं और छोटों ने भी वैसे ही व्यवहार करना सीखा। नेक्स्ट है कि बच्चों में व्यक्तित्व का विकास भी प्रेक्षणात्मक अधिगम के द्वारा ही होता है। उनकी पर्सनैलिटी जो है वो भी, उनका डेवलपमेंट भी उसी तरीके से होता है। कह, कहते भी हैं कि जैसा बाप है वैसा ही बेटा है। तो वो क्या है, उस बच्चे ने अपने पिता से ही ऐसी जो भी पर्सनैलिटी है उसको ढाला। ठीक है, तो ये क्या था, प्रेक्षणात्मक अधिगम था, उसी तरीके से उसने उसको सीखा। नेक्स्ट है कुछ इंपॉर्टेंट बिंदु जिन पर हमें याद रखना है कि बांडुरा जो है उन्होंने अपने सामाजिक अधिगम सिद्धांत में किन पर ज्यादा फोकस किया। फर्स्ट है मॉडल। मॉडल को उन्होंने ज्यादा महत्व दिया, जिसमें उनका मॉडल का नाम क्या था, बोबो डॉल, जिस पर उन्होंने प्रयोग किया। नेक्स्ट मॉडलिंग। देखिए मॉडल अलग है, जो भी हमारे सामने प्रतिरूप रखा होता है उसे मॉडल कहते हैं, और मॉडलिंग क्या होती है, नहीं उसके द्वारा की गई कोई क्रिया, जैसे कि अनुकरण द्वारा सीखना, उस मॉडल को देखकर की जाने वाली क्रिया मॉडलिंग कहलाती है। नेक्स्ट है ऑब्जर्वेशन, यानी कि अवलोकन करना। उसके बाद है सोशल लर्निंग। ये जो शब्द हैं, ये कीवर्ड जो हैं, इनको आपको समझना है, इनको आपको लेकर चलना है, क्योंकि एग्जाम में देखिए इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि कौन से मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने अपने प्रयोग में ऑब्जर्वेशन पर सबसे ज्यादा फोकस किया, या कौन थे जिन्होंने एक डॉल पर प्रयोग किया, या कौन से मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने प्रयोग किया और उसके लिए मॉडलिंग को सबसे ज्यादा महत्व दिया। ठीक है, तो उनका नाम आप बताएंगे बांडुरा। नेक्स्ट है सोशल लर्निंग, सामाजिक अधिगम की बात करते हैं बांडुरा। अब देखिए जो भी प्रक्रिया सीखी जाती है उसमें कौन-कौन से स्टेप होते हैं। सामाजिक अधिगम के चार चरण होते हैं। कौन-कौन से होते हैं? सबसे फर्स्ट होता है अवधान, सेकंड स्मृति, थर्ड अनुकरण, फोर्थ अभिप्रेरणा। यहाँ से प्रश्न कई बार आया है और वह यह आया है कि बांडुरा की जो सामाजिक अधिगम सिद्धांत है उसके अंदर जो चार चरण है उसमें दूसरे चरण जो है उसका क्या नाम है। तो इस तरीके से ये बिल्कुल क्रम वाइज हैं, इनको इसी तरीके से याद किया जाएगा। सबसे पहले क्या है, अवधान। अवधान यानी अटेंशन। जब भी कोई चीज समाज में देखी जाती है यानी ध्यान देना, एकाग्रता, ठहराव या रुकावट, तो वहां पर हम उस चीज को देखते हैं, उस चीज को ध्यान देते हैं। नेक्स्ट है स्मृति। ध्यान देने के बाद हम क्या करते हैं, उसे अपनी स्मृति में धारण करते हैं। नेक्स्ट है अनुकरण। धारण करने के बाद हम उसकी तरह करके देखते हैं, उसकी तरह क्रिया करते हैं, उसकी नकल करते हैं। नेक्स्ट है अभिप्रेरणा। फिर हमें मोटिवेशन मिलता है और हम वो चीज सीख जाते हैं। एक बहुत अच्छे एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। मान लीजिए कि एक लड़की है जिसको ऐश्वर्या राय का डांस सीखना है, तो सबसे पहले वो क्या करेगी, ऐश्वर्या राय का डांस जो है वो देखेगी, यानी कि अटेंशन अटेंशन देगी, उस चीज को बहुत अच्छे से देखेगी, एकाग्र होके, ठहराव या ध्यान देकर। नेक्स्ट, उसे वो धारण करेगी, अपने माइंड में बैठाएगी। उसके बाद उसे वो करके देखेगी, यानी अनुकरण किया उसने और उसके बाद उसे करके देखा। नेक्स्ट, उसे मोटिवेट मिला जब उसने उसे करके देख लिया कि हाँ मैं ये कर सकती हूँ, तो उसे क्या मिला? पुनर्बलन मिला। इस तरीके से इन चारों स्टेप से कोई भी व्यक्ति दूसरे व्यक्ति द्वारा किए गए कोई भी कार्य को सीख जाता है। इसीलिए बांडुरा कहते हैं कि समाज में रहकर व्यक्ति जो सीखता है उसी को सामाजिक अधिगम कहा जाता है। सामाजिक और संज्ञानात्मक का पुल है सामाजिक अधिगम। इसे बहुत अच्छे से याद रखना है, एग्जाम में ये लाइन आ सकती है कि सामाजिक और संज्ञानात्मक का पुल कौन है, बीच में कौन आता है? सामाजिक अधिगम आता है। तो ये थी बांडुरा की थ्योरी जो कि बहुत ही आसान थी और इसे आपको याद रखना बहुत जरूरी है। यहाँ पर स्पेशली आपको जो ये स्टेप हैं इनको याद रखना है। बांडुरा के सिद्धांत जो है उनके अन्य नाम कौन से हैं आपको ये याद रखना है। सामाजिक अधिगम सिद्धांत, प्रेक्षणात्मक अधिगम, निरीक्षणात्मक, अप्रत्यक्ष अधिगम और सामाजिक संज्ञानात्मक सिद्धांत। इसके अलावा बोबो डॉल पर प्रयोग किया था, मॉडल जो था उसको लेकर उन्होंने प्रयोग किया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.